हाँ जी, तो आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, प्रोडक्शन फंक्शन। इस चैप्टर से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल करके आते हैं आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। Law of variable proportion, returns to a factor, या फिर reason behind the law of variable proportion, या इसमें से न्यूमेरिकल भी बन करके आपके एग्जाम में क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर यहां पर आपने अपना बेस बहुत अच्छा कर लिया, अगर आपने यहां पर अपना बेस शानदार कर लिया, तो आपका जो है नेक्स्ट चैप्टर जो होने वाला है कॉस्ट, वो भी आपका जो है बहुत इजीली समझ पाओगे और अच्छे से उसका आंसर और रीजन में दे पाओगे कॉस्ट का। तो कॉस्ट चैप्टर पूरी तरीके से आपका उससे पहले प्रोडक्शन फंक्शन पर डिपेंड होता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन, कुछ बेसिक से टर्म्स क्लियर कीजिए। मैं लो भी बात कर रहा हूँ, वेरिएबल प्रोपोर्शन की भी बात कर रहा हूँ, सब क्या होता है, पर छोटी छोटी बातें क्लियर कीजिए। सबसे पहला सवाल तो आपके दिमाग में ये आया कि सर चैप्टर का नाम प्रोडक्शन फंक्शन है, तो इसका मीनिंग क्या प्रोडक्शन फंक्शन का। आप जनरली इस बात को आप समझते हैं कि हम इनपुट और आउटपुट दो चीजें होती हैं। दो चीजें अगर आप देखेंगे, एक होता है इनपुट और एक होता है आउटपुट। दो चीजें होती है, इनपुट और आउटपुट। इनपुट का मतलब आप रिसोर्स से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। इनपुट मतलब लेबर हो गया, संसाधन, रिसोर्स, इसको हम इनपुट बोलेंगे। रिसोर्स जैसे लैंड हो गया, लेबर हो गया, कैपिटल हो गया, एंटरप्रेन्योर हो गया, इसको हम क्या बोलते हैं, इनपुट बोलते हैं, ठीक है। और इनपुट को हम फैक्टर भी बोलते हैं। ये एक ही बात है। देखिएगा जब आप रीडिंग करेंगे, आप पढ़ेंगे या फिर मैं बोलूंगा तो बार बार कभी मैं फैक्टर बोल दूंगा, कई बार मैं इनपुट बोल दूंगा, कई बार मैं बोलते वक्त मैं रिसोर्स वर्ड का यूज करूंगा। आपको ये समझना ये एक ही चीज होती है। और ये क्या होते हैं, ये क्या होते हैं, जैसे कि लैंड हो गए, लेबर हो गए, ठीक है, कैपिटल हो गए और एंटरप्रेन्योर हो गए, ठीक है जी। तो ये हमारे क्या होते हैं, रिसोर्स होते हैं, ये हमारे इनपुट्स होते हैं। समझ गए, क्लियर है। आउटपुट का मतलब होता है जो भी आपने प्रोड्यूस करा, जितना भी आपने यूनिट बनाया, वो आपका आउटपुट हो गया। फॉर एग्जाम्पल आप जो है एक खेत में खेती कर रहे हैं और वहां पर आपने 500 किलो चावल का उत्पादन किया, 500 केजी, तो ये आप जो भी रिजल्ट आता है 500 केजी। जो भी आपका रिजल्ट आता है उस रिजल्ट को हम क्या बोलते हैं? आउटपुट बोलते हैं। और आप इस बात को जरा समझिएगा, सिर्फ इनपुट पड़ा रहे अपनी जगह पर तो वहां से आउटपुट आपको नहीं मिल सकता है। ऐसा जमीन पड़ी हुई है, अपने आप खेती नहीं हो जाएगी, ठीक है ना। तो आउटपुट और आपके इनपुट के बीच में एक रिलेशन होता है, इसके बीच में एक रिलेशन देखने को मिलता है। रिलेशन को भी कौन सा रिलेशन? तकनीकी संबंध, टेक्निकल रिलेशन देखने को मिलता है। अगर आप उस जमीन पर आप, अ, खेती करेंगे, ट्रैक्टर चलाएंगे, बीज को बोएंगे और तरीके से उसमें जो है पानी डालेंगे, तो जब तक आप इनपुट में आप एक टेक्निकल रिलेशन नहीं लेकर के आते हो, जब तक अपने संसाधनों को तकनीक नहीं दोगे, तब तक वो आपको आउटपुट नहीं दे पाएगा। तो जो इनपुट और आउटपुट के बीच का जो एक रास्ता है, जो कड़ी है, वो जो रिलेशन है, वो टेक्निकल रिलेशन होता है। वो जो टेक्निकल रिलेशन है ना इनके बीच में, उसी को हम प्रोडक्शन फंक्शन कहते हैं। मेरी बात समझे? क्लियर है? क्लियर है जी? इनपुट तो अपनी जगह है, आउटपुट अपनी जगह है, बट इन दोनों के बीच में कोई एक टेक्निकल रिलेशन हुआ है और उस टेक्निकल रिलेशन को ही हम क्या कहते हैं? प्रोडक्शन फंक्शन कहते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में यह आया था कि सर प्रोडक्शन फंक्शन किसे कहते हैं? तो there exist some relationship between inputs and output of a firm. In economics, such a relation is known as production function. Clear है? Example of production function, suppose a firm is manufacturing chair with the help of two inputs, says labor and capital. Then the production function can be written as chair equals to function labor और capital का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है ना, समझे? अब अगला सवाल हमारा आता है, दो तरीके के हमारे पास में फैक्टर होते हैं। मैंने फैक्टर तो आपको बता दिए, फैक्टर में मैंने आपको बताया कि फैक्टर क्या होता है बेसिकली। एक हमारा होता है क्या? रिसोर्स। क्या होता है? रिसोर्स। रिसोर्स को ही हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं फैक्टर, कारक। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? इसको हिंदी में हम कहेंगे, ये तो हो गया हमारा संसाधन, और इसी को हम बोलते हैं कारक। ठीक है जी। कारक को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। कारक को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक इसको बोलते हैं वेरिएबल फैक्टर, वेरिएबल फैक्टर, और एक होता है फिक्स फैक्टर। मतलब संसाधन दो तरीके के होते हैं, एक तो होता है वेरिएबल रिसोर्सेस, एक होता है फिक्स रिसोर्सेस। आप नाम से क्लियर है, आप इस वर्ड का मीनिंग जानते हैं और समझते भी हैं। वेरिएबल का मतलब क्या होता है? जिसमें चेंजेस आते हैं। और यहां पर आपके पास में और यहाँ पर आपके पास में एक क्या आता है, फिक्स। एक स्टूडेंट पूछ रहा है कि सर ये क्लास एग्जाम तक होगी? जी यहाँ पर हमें दो चैप्टर कवर करने हैं, प्रोडक्शन फंक्शन शाम को और कॉस्ट। उसके बाद फिर आपकी क्लास मॉर्निंग वाली तो कंटिन्यू ही रहेगी जो रेगुलर बेसिस पे चल रही है, ठीक है। हाँ जी, तो ये क्या हमारे पास में वेरिएबल फैक्टर और ये हमारे पास में क्या है, फिक्स फैक्टर। तो यहाँ पर वेरिएबल का मतलब तो इसमें चेंजेस आपके जब आते रहते हैं, और फिक्स फैक्टर का मतलब क्या है, फिक्स फैक्टर का मतलब आपका ये हो गया जिसमें कि चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं, जो का तो पड़ा हुआ है, स्थिर पड़ा हुआ है। तो हमारे संसाधन दो तरीके के होते हैं, जैसे कि मैं बताऊं आपको लेबर, ठीक है ना, आपकी फैक्ट्री है तो वहां पर आप जब मर्जी चाहो तो आप लेबर को, आप नेक्स्ट डे ही चाहो तो आप लेबर को बढ़ा सकते हो कि आप दस की जगह बीस लेबर ले आए और आपको लग रहा है कि प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है या फिर अभी आपकी सेल्स नहीं है, तो आप लेबर को हाथ जोड़ सकते हो और आप उस दस लेबर से आप उसको दो लेबर पे ला सकते हो। तो ये एक ऐसा संसाधन है लेबर जिसको जब मर्जी बढ़ाया घटाया जा सकता है। इवन अगर छोटा टाइम पीरियड है आपके पास में, शॉर्ट रन, ठीक है ना, छोटे टाइम को क्या बोलते हैं हम, शॉर्ट रन बोलते हैं, समझे पहले शॉर्ट रन किसे कहते हैं। तो अगर आपके पास में, आपके पास में कम समय भी है, शॉर्ट रन है, तो उसमें भी आप क्या कर सकते हो, इस संसाधन के में आप बदलाव ला सकते हो, इसको बढ़ा घटा सकते हो। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वेरिएबल फैक्टर। तो वेरिएबल फैक्टर में एक एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया। एग्जाम्पल क्या है, लेबर। आप लिख क्या सकते हो कि जिसको शॉर्ट रन में जिसके अंदर चेंजेस ला, ला सकते हैं जिस फैक्टर के अंदर, वो फैक्टर हमारा वेरिएबल फैक्टर होता है। लेकिन अगर मैं फिक्स फैक्टर की बात कहूँ, फिक्स फैक्टर के बारे में बताऊं, तो एक फैक्ट्री जो है यहाँ पर रातों रात शॉर्ट रन के अंदर या फिर दस पंद्रह दिन के अंदर अपनी ज़मीन को वो अपना स्केल बड़ा नहीं कर सकती है, या फिर मशीनरी रातों रात नई नहीं लगा सकती है। मुझे एकदम से ऑर्डर आ जाए ज़्यादा चीज़ें प्रोड्यूस करने का, तो मैं एकदम से लेबर ज़्यादा लगा सकता हूँ। तो जो शॉर्ट रन में जिसमें जिस संसाधन में परिवर्तन लाया जा सकता है, शॉर्ट रन में जिस फैक्टर में चेंजेस लाया जा सकता है, उस फैक्टर को हम क्या बोलते हैं, हम वेरिएबल फैक्टर बोलते हैं। लेकिन अगर आपके पास में बहुत ज़्यादा ऑर्डर आ गया और आपको नीड है कि आप अपने लैंड को आप एक्सपेंड करें या अपनी मशीनरी को एक्सपेंड करें, तो वो पॉसिबल नहीं है कि आप रातों रात इसके अंदर कोई बदलाव, कोई चेंजेस कर सकते हो। तो एक ऐसा संसाधन हो गया लैंड आपके सामने जिसको आप शॉर्ट रन में चेंज नहीं कर सकते हो। हाँ, चेंजेस में आ सकता है, जैसे ही मेरी क्लासरूम है, आने वाले समय में इससे ही बड़ा हो सकता है, लेकिन अगर आज ज़्यादा स्टूडेंट आता है तो मैं कल के कल बड़ा नहीं कर सकता इसको, या दो चार दिन में मैं भी मैं भी मैं इसको बड़ा नहीं कर सकता हूँ, मुझे देखना पड़ेगा, थोड़ा समय लगेगा मुझे इसको एक्सपेंड करने में। लेकिन क्या पता पाँच आठ साल दस साल के में या चार साल में लॉन्ग रन में क्या भाई मेरे पास में ज़्यादा नंबर और स्टूडेंट हो जाने के वजह से क्लासरूम को मैं और बड़ा कर लूँ। मैं अपने नंबर ऑफ आवर्स बढ़ा सकता हूँ इस समय, मैं ज़्यादा बैचेस बना सकता हूँ इस समय। तो एज अ लेबर में वेरिएबल फैक्टर हो गया और ये लैंड क्या हो गया, ये फिक्स फैक्टर हो गया, इसको शॉर्ट रन में आप चेंज नहीं कर सकते हो। तो ये हमारे पास में इसका एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल क्या हो गया हमारे पास में, इसका एग्जाम्पल हो गया लैंड। तो आपको ये बात समझ में आपको पहले आई या नहीं आई? तो सबसे पहले आपको फैक्टर का मतलब वो होता है जो प्रोडक्शन में आपको हेल्प करे, like land, labour, capital, entrepreneur. ठीक है, दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, एक वेरिएबल फैक्टर वो जिसको शॉर्ट रन में चेंजेस जिसमें ला सकते हैं, लाइक लेबर, ठीक है, और एक फिक्स फैक्टर वो जिसको शॉर्ट रन में आप चेंजेस नहीं ला सकते हो, लाइक लैंड। तो कई बार मैं वेरिएबल फैक्टर भी बोल दूंगा, कई बार मैं इसकी जगह पर लेबर भी बोल दूंगा, तो बात एक ही है। कई बार मैं फिक्स फैक्टर बोलता हुआ नजर आऊंगा तो कई बार मैं लैंड बोलता हुआ नजर आऊंगा, तो इसका मतलब बात एक ही है। क्लियर है जी? तो अब आपको यहाँ पर वेरिएबल फैक्टर भी पता लग गया और आपको यहाँ पर फिक्स फैक्टर भी पता लग गया है। आपको ये दोनों चीजें यहाँ पर पता लग गई हैं। अब सवाल है कि शॉर्ट रन किसे कहते हैं? शॉर्ट रन जिसमें समय कम है, इस मतलब क्या होता है? शॉर्ट रन वो टाइम पीरियड होता है जिसमें आप फिक्स फैक्टर में चेंजेस नहीं ला सकते हो, सिर्फ एक ही फैक्टर में चेंज ला सकते हो। एक ऐसा टाइम ऑफ पीरियड जिसमें आप सिर्फ एक ही फैक्टर में आप चेंज ला सकते हो, वेरिएबल फैक्टर में, और दूसरा फैक्टर आपका चेंज नहीं आप उसमें ला सकते हो, तो टाइम ऑफ पीरियड आपका शॉर्ट रन होता है। और लॉन्ग रन मतलब लंबा समय क्या होता है, जिसमें आप सभी फैक्टर में चेंजेस ला सकते हो, वो टाइम ऑफ पीरियड आपका क्या होता है, लॉन्ग रन होता है। समझे? तो चलिए कुछ सवाल के जवाब और ले लेते हैं यहां पर। Define the term of short run. Short run refer to a period in which the output can be changed by changing any variable of factor. मतलब शॉर्ट रन किसे कहते हैं कि आप अपने आउटपुट में चेंज जब ला रहे हो वो भी सिर्फ एक फैक्टर में चेंज ला करके। शॉर्ट रन किसे कहते हैं? आप अपने आउटपुट को बढ़ा घटा तभी सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक, एक, एक आपका फैक्टर जो है उसमें चेंजेस ला कर करके, तो उसको, उस पीरियड को हम क्या बोलते हैं? शॉर्ट रन बोलते हैं। समझे? क्लियर है? In the short run fix inputs like plant, machinery, building etcetera can not be changed. It means production can be raised by increase in variable factors but till the extent of the capacity of fixed factor. ये नहीं कि इसका मतलब ये मत समझिएगा कि आप वेरिएबल फैक्टर लाते जाओगे लाते जाओगे लाते जाओगे और आपका प्रोडक्शन लेवल, आउटपुट लेवल बढ़ता चला जाएगा। उसकी भी एक लैंड की भी, फिक्स फैक्टर की भी अपनी कैपेसिटी होती है। आप क्या सोच रहे हो, एक कंप्यूटर में दस लोगों को बिठा दोगे तो काम दस गुना हो जाएगा? हाँ, वहां पर उसकी अपनी एक कैपेसिटी है, क्या एक कंप्यूटर पर एक ही पर्सन काम करेगा? ऐसे तो भैया जमीन का छोटा सा टुकड़ा ले लो और पूरे एक सौ तीस करोड़ की आबादी को बोल दो खेती कर लो इस पे। तो वेरिएबल फैक्टर के लगाने से आउटपुट आपका बढ़ेगा, बट वो भी एक लिमिटेशन तक। समझे या नहीं समझे आप? मेरी बात समझ रहे हो? तो मेरा सवाल क्या था कि आप शॉर्ट रन क्या है? वो टाइम ऑफ पीरियड जिसमें आप अपने आउटपुट में चेंजेस ला रहे हो सिर्फ और सिर्फ एक फैक्टर के बदौलत, दूसरे फैक्टर में आप चेंज नहीं कर पा रहे हो, उस पीरियड ऑफ टाइम को क्या कहते हैं हम? शॉर्ट रन कहते हैं। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए। चलिए, लॉन्ग रन क्या है आपका?
Long run refer to a period in which output can be changed by changing all factor of production. इसमें सभी फैक्टर में चेंजेस आप ला सकते हो। तो भाई लॉन्ग पीरियड में तो आपका कोई भी फैक्टर फिक्स नहीं हो सकता है, सब में आपका चेंजेस आ जाता है। अब शॉर्ट रन और लॉन्ग रन में डिफ्रेंशिएट करना है तो short run refer to a period in which output can be change by changing only variable factor, और लॉन्ग रन में all the factor classification. Factors are classified as variable and fixed factor in the short run. Short run में भैया दो तरीके के फैक्टर हो गए, एक तो वेरिएबल और एक फिक्स है। बट लॉन्ग रन में कोई भी वेरिएबल फिक्स में क्लासिफाइड नहीं होता है, सबके सब वेरिएबल होते हैं। आप लेबर में चेंज ला सकते हो और आप लैंड में भी चेंज ला सकते हो। तो लॉन्ग रन में तो भैया क्लासिफाइड नहीं है, सबके सब वेरिएबल फैक्टर में ही कंसीडर किए जाएँगे। Price determination in short run the demand is more active in price determination as the supply can not be increase immediately with increase in demand. तो भैया शॉर्ट रन में तो एकदम से ही आप सप्लाई नहीं बढ़ा सकते हो, डिमांड तो बढ़ जाएगी, रातों रात डिमांड आपकी बढ़ सकती है, खबर आ जाएगी बीमारी फैल गई, रातों रात डिमांड बढ़ गई, पर सप्लाई एकदम से नहीं बढ़ सकती। ये शॉर्ट रन होता है जिसमें सप्लाई आप इमीडिएट नहीं बढ़ा सकते हो। और आपके पास तो लॉन्ग रन, लॉन्ग रन में तो लंबे समय में तो आप किसी भी चीज़ की सप्लाई बढ़ा सकते हो, जैसे कि आज के टाइम पे मास्क वगैरह देखो कहीं भी चौराहे पर आपको बिकते हुए नजर आ जाएँगे, समझे। What is the meaning of variable factor? Variable factor मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूं क्या क्या होता है वेरिएबल फैक्टर, जिसको शॉर्ट रन में चेंज, आउटपुट में चेंजेस आप शॉर्ट रन के अंदर ला सकते हो जिन फैक्टर की हेल्प से, वो फैक्टर आपका क्या होता है, वेरिएबल फैक्टर। तो variable factor refer to those factor which can be changed in short run, for example raw material, ठीक है ना, casual labour, power fuel. Casual labour इसलिए कहते हैं टेम्पररी जो लेबर होते हैं, एक परमानेंट लेबर भी होते हैं जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय, उसको नहीं घटा बढ़ा सकते हो, रातों रात सोचो बढ़ा दो नहीं होगा, पूरी फॉर्मेलिटीज होती हैं और उसको आप निकाल तो सकते ही नहीं हो, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास में, वेरिएबल फैक्टर हो गया। लेबर इसका एग्जाम्पल आप ध्यान रखिएगा। फिक्स फैक्टर समझ में आ गया आपको, जिसको शॉर्ट रन में आप चेंज नहीं कर सकते हो वो क्या हो जाएगा, फिक्स फैक्टर हो जाएगा। Fix factor refer to those factor which can not be change in the short run. Differentiate वही मीनिंग के बिहाफ पर कर लेंगे। आप देखिएगा, ध्यान समझिएगा, explain the terms of total product. Total product क्या है इसको जरा समझिएगा। टोटल प्रोडक्ट, मार्जिन प्रोडक्ट और आपका एवरेज प्रोडक्ट की बात करेंगे, तीन प्रोडक्ट की बात करेंगे हम, ठीक है जी, क्लियर है। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं इसको, ज़्यादा बेहतर रहेगा। पूरे एग्जाम्पल लेते हैं फिर आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ चीज़ों को प्रोड्यूस करने की, प्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ। और जब मैं प्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं चलिए मैं अपनी तरफ से टेबल क्रिएट कर दूं, ये, ये, यही बताऊं, अपनी तरफ से क्रिएट कर देता हूं, अपनी तरफ से टेबल बना रहा हूं समझाने के लिए, ठीक है ना। देखिएगा पहले एग्जाम्पल समझिएगा। मैं बात यहां पर कर रहा हूं किस चीज की, प्रोडक्शन की, ठीक है जी। प्रोडक्शन की बात करेंगे हम, तो प्रोडक्शन दो चीजों का हो सकता है। एक टेंजिबल थिंग्स का प्रोडक्शन होता है, मतलब फिजिकल चीज का प्रोडक्शन होता है जिसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, है ना, मतलब कि आप गुड्स का प्रोडक्शन कर सकते हो, तो ये तो फिजिकल गुड्स हुआ ना, जिसको देखो और छू सकते हो। और बात करते हैं प्रोडक्शन की, तो प्रोडक्शन में हम उन चीजों का भी करते हैं प्रोडक्शन जिसको आप छू और देख नहीं सकते हो, सर्विसेज का, ठीक है ना, जो कि इंटेंजिबल थिंग्स होता है। लाइक आप इंटरनेट का यूज कर रहे हैं, मैं इंटरनेट के हेल्प लेके आपको पढ़ा रहा हूं, बट इंटरनेट को हम छू और देख नहीं सकते हैं। तो प्रोडक्शन की बात नहीं, कोई ना कोई प्रोडक्शन तो कर ही रहा है इसका। तो प्रोडक्शन की बात करूं तो प्रोडक्शन हम गुड्स के साथ साथ हम सर्विस का भी करते हैं, क्लियर है। लेकिन आपको प्रोडक्शन फंक्शन में ध्यान रखिएगा, आपको यहां पर हमें इनके, इनके प्रोडक्शन की क्वांटिटी को ऑब्जर्व करना है और सर्विस के केस में इनकी क्वांटिटी को देख पाना बड़ा डिफिकल्ट है, इसलिए आपका इस चैप्टर में सर्विस के प्रोडक्शन पे कोई बात नहीं होगी, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ उन चीजों की चीजों का प्रोडक्शन की बात होगी जिसको जो फिजिकल होगा, इसलिए है ना हम जो है टोटल फिजिकल प्रोडक्शन बोलेंगे। ये फिजिकल वर्ड को रिप्रेजेंट करेगा। किसका प्रोडक्शन हो रहा है? फिजिकल गुड्स का हो रहा है, समझे या नहीं समझे? तो टीपीपी में बीच वाला पी जो है फिजिकल वर्ड को रिप्रेजेंट करेगा, और वो फिजिकल वर्ड को क्यों रिप्रेजेंट कर रहा है ये बात समझ में आई, क्योंकि हम यहां पर फिजिकल गुड्स का ही प्रोडक्शन करेंगे। क्लियर है जी? तो चलिए अब मैं यहां पर प्रोडक्शन करने जा रहा हूं। एक एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत सारी चीजें इसमें समझने की कोशिश भी करेंगे। अगर आप यहां पर यह समझ गए ना तो कॉस्ट आपका इतना शानदार तरीके से आपको समझ में आएगा, आपको लगेगा कि आप ज्ञानी हो चुके हो इकोनॉमिक्स में। कॉस्ट के पीछे लॉजिक और रीजन बड़ा जबरदस्त है। पहले आप इसको समझिए, मैं कॉस्ट पे लेके नहीं जाऊंगा आपको, लेकिन कॉस्ट पे जब पढ़ाऊंगा तो कॉस्ट की बात कम होगी, इसके बाद ज्यादा होगी, इसलिए इसकी नॉलेज रखिएगा। डाउट होगा तो जरूर पूछिएगा। हाँ जी, सबसे बात, सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पर, मैं चीजों को क्या कर रहा हूं, मैं प्रोडक्शन कर रहा हूं।
ठीक है जी, प्रोडक्शन कर रहा हूं, वो भी शॉर्ट रन में। ठीक है जी, करें प्रोडक्शन, कर सकता हूं, परमिशन है। तो शॉर्ट रन, अब भैया किसी चीज का प्रोडक्शन हो और आपके पास संसाधन ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो यहां पर मैं फैक्टर का सबसे पहले इस्तेमाल करूंगा। तो चलिए यहां पर मैं फैक्टर का इस्तेमाल कर रहा हूं। एक मैं फिक्स फैक्टर ले रहा हूं, एक मैं फिक्स फैक्टर ले रहा हूं जो कि क्या है, लैंड। और मैं यहां पर आपको पता है कि सिर्फ और सिर्फ एक ही फैक्टर से प्रोडक्शन नहीं हो सकता है। हाँ जी, देखिएगा पावर कट हुआ, जैसे स्क्रीन गई आपके सामने से वैसे ही मैं जो है रुक गया था, मैंने कुछ भी आगे नहीं पढ़ाया है। ठीक है, अब सामने देखिए, हाँ जी, तो बात करते हैं सबसे पहले चीज़ों का हम यहाँ पर प्रोडक्शन करेंगे। ठीक है जी, और यहाँ पर जब हम एक तो फिक्स फैक्टर का यूज करेंगे, फिक्स फैक्टर जो कि क्या है, लैंड, और लेकिन सिर्फ फिक्स फैक्टर से ही बात नहीं बनेगी, उसके साथ साथ हमें वेरिएबल फैक्टर भी लगाना पड़ता है। तो एक हम वेरिएबल फैक्टर का यूज करेंगे, और वेरिएबल फैक्टर क्या है हमारे पास में, लेबर। ठीक है जी, और यहां पर आउटपुट लेवल की बात करेंगे इस तरफ हम। ठीक है, और एग्जाम्पल के लिए मैं आपको, ये हमारा कुछ एग्रीकल्चर का एरिया है, मान लीजिए यहां समझाता हूं मैं आपको एग्रीकल्चर का एरिया। चलिए यहां ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हाँ जी, ये मेरा एग्रीकल्चर मैं कर रहा हूं यहाँ पर। ठीक है जी, ये मेरा एग्रीकल्चर का एरिया था। एग्जाम्पल अच्छे से समझेंगे इस बात को। सबसे पहले लैंड जो है, मैंने एक हेक्टर लैंड का मैं यूज कर रहा हूं, ठीक है, मान लीजिए, और लेबर जो है मैं यहाँ पर एक लेबर का यूज कर रहा हूं। तो जो मेरा प्रोडक्शन होगा, जो एक लेबर आकर के करेगा, जो फर्स्ट लेबर आएगा तो कुछ ना कुछ काम करेगा ना जमीन पे, तो जो मेरा आउटपुट लेवल होगा, एक लेबर आया तो एक लेबर आने की वजह से ये इतने एरिया को कवर कर पाया।
एक लेबर जो है अकेला तो पूरा खेत कवर नहीं कर पाएगा, पूरी जमीन पे काम नहीं कर पाएगा, वो इतने एरिया को कवर कर पाया और इसमें एग्रीकल्चर ये कर पा रहा है। तो जो सिंगल लेबर जो काम कर पा रहा है ना, एक जो लेबर आ रहा है उसने जो कारनामा करके दिखाया, जो आया उसने जो करके दिखाया, उसको हम बोलते हैं मार्जिनल प्रोडक्ट। इससे पहले कितना हो रहा था उससे कोई लेना देना नहीं है, आपने ज्वाइन किया और आपने क्या करा है वो बताइए। आपके काम को सिर्फ इंडिविजुअल देखा जाएगा तो उसको हम बोलेंगे मार्जिनल प्रोडक्ट। समझे या नहीं समझे? तो यहां पर मान लेते हैं कि आपका एक ले लेते हैं मार्जिनल प्रोडक्ट, जो कि कई बार आपको देखने को मिलेगा। मार्जिनल प्रोडक्ट नहीं, मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट की बात करेगा वो, क्योंकि हम एक ऐसी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हैं जो कि फिजिकल है। तो इसलिए एमपीपी का मतलब समझ में आया आपको कि एक लेबर के आने से जितना प्रोडक्शन वो लेबर करता है वो क्या होता है, वो मार्जिनल प्रोडक्ट होता है। या फिर एक एक्स्ट्रा वेरिएबल फैक्टर को लगाने से उस वेरिएबल फैक्टर के थ्रू जो भी चीजें प्रोड्यूस की जाती है वो आपका मार्जिनल प्रोडक्ट होता है या मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट होता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो चलिए मान लेते हैं कि ये आ, यहां पर आकर के फोर के जी का प्रोडक्शन कर रहा है, तो एमपीपी कितना हो गया मेरे पास में? एमपीपी मेरे पास में फोर के जी हो गया। ठीक है जी, क्लियर है? तो अब तक टोटल कितना प्रोडक्शन हो चुका है मेरा? Total physical production. Total physical production का मतलब होता है कि जितने भी लेबर थे उन सब ने मिल मिला करके कितना काम करके रखा हुआ है, उसे बोलते हैं टोटल फिजिकल प्रोडक्शन। तो यहां पर भी एक ही लेबर आया, उसने चार करा, तो टोटल भी अभी तक कितना रहेगा? अभी चार केजी रहेगा। तो एक बात ध्यान रखिएगा, फर्स्ट यूनिट पर वेरिएबल फैक्टर के फर्स्ट यूनिट पर आपका एमपीपी और आपका टीपीपी इक्वल रहेगा। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? ठीक है ना, क्लियर है? तो क्या है आपका first unit of variable factor पे क्या देखने को मिलेगा आपको? आपको एमपीपी और टीपीपी इक्वल देखने को मिलेंगे। ये बात समझ में आपको आई? ये बात ध्यान रखिएगा आप। न्यूमेरिकल का बेस आपका यहीं से बनेगा जो बनेगा, क्योंकि कॉस्ट में न्यूमेरिकल है। चलिए एक और आ, यहां पर अब मैं बात करता हूं लैंड की। तो बताइए मैं और, और भी चीजें प्रोड्यूस करना चाह रहा हूं, तो बताइए लैंड कितना हो जाएगा? एक ही रहेगा। क्यों? क्योंकि मैं प्रोडक्शन कर रहा हूं कहां पर? शॉर्ट रन में। तो शॉर्ट रन में तो आपने पहले ही समझ लिया, पढ़ लिया कि शॉर्ट रन के अंदर जो है कम समय के अंदर हम जो है फिक्स फैक्टर में चेंज नहीं ला सकते, वो एक ही रहेगा। हाँ, वेरिएबल फैक्टर में जरूर चेंज ला सकते हो भैया, इससे कोई मना ही नहीं है। तो चलिए देते हैं वहां पर एक लेबर।
आओ भाई लेबर जी, अब बताओ जो ये लेबर आया, ये जो काम करेगा, जो दूसरा लेबर आया है, सेकंड लेबर जो आया है, ये सेकंड लेबर जो काम करेगा, पीछे जो लेबर आया था इससे पहले उसने फोर केजी प्रोड्यूस करा था, एग्जाम्पल समझाने के पर्पज से बोल रहा हूं मैं। जो अगला लेबर आया ये, ये भी फोर केजी ही प्रोड्यूस करेगा या फोर केजी से ज्यादा प्रोड्यूस करेगा या फोर केजी से कम प्रोड्यूस करेगा, कारण के साथ बताओ। अब आप कहते हैं कि सर इसकी एफिशिएंसी भी डिपेंड करता है, अगर सही एफिशिएंट, एफिशिएंट पर्सन हुआ तो ये ज़्यादा प्रोडक्शन करके दे देगा, अगर ये कम एफिशिएंट हुआ तो कम प्रोडक्शन करके देगा, सेकंड लेबर अगर इक्वल एफिशिएंट हुआ तो इक्वल प्रोडक्शन करके देगा। जी ऐसा नहीं है, ये ज़्यादा प्रोडक्शन करके देगा, समझे? ताकि आप आम आदमी ना रहो, इसलिए तो इकोनॉमिक्स पढ़ाया जा रहा है आपको, आम आदमी तो यही आंसर देगा, समझे समझे? हाँ जी। अब सामने देखिएगा क्यों ऐसा क्यों होगा, उस बात को जरा समझिएगा। जब क्या होता है, जब स्टार्टिंग पे फिक्स फैक्टर आपके पास अवेलेबल है और जैसे ही वेरिएबल फैक्टर को आप वहां पर इंक्रीज करते हो तो वहां पर वर्क डिवीजन हो जाता है, मतलब काम बांट लेते हैं, समझे? हाँ एक ही जगह हो रहा है ना, मैंने बाउंड्री पूरी बना दी ना, तो क्या होगा, ये वर्क डिवीजन होगा। अगर आप भी अपने घर में, मेरी पहले बात समझिएगा, आप अकेले जितना काम कर रहे हैं, आपके साथ में कोई एक पार्टनर और काम में इन्वॉल्व कर दिया जाए तो इसका मतलब ये नहीं पार्टनर बहुत तगड़ा है तभी काम जो है काफी ज्यादा कर पाए आप, ऐसा नहीं है। मेरी बात समझे? एग्जाम्पल लेता हूं मैं, आप होल्डर ही बना रहे हो तो आप होल्डर बनाने में उसमें आप छेद भी कर रहे हो, पेच भी आप उसमें लगा रहे हो, फिर उसको आप कस भी रहे हो। लेकिन अगर यहीं पर तीन लोग हो जाएं तो देखिए कितनी एफिशिएंटली वर्क होगा। एक उसमें छेद करने काम आएगा, एक पेच को लगाएगा तो तीसरा उसको कसेगा। जनरली आपने ऐसे वर्क डिवीजन के काम को आपने कहाँ कहाँ देखा होगा, कंस्ट्रक्शन के काम में देख लेते हो, लोग लाइन में खड़े हो जाते हैं, सामान पास कर देते हैं। मेरी बात समझे ही समझे? तो एक से ज्यादा लेबर होने से क्या होता है कि वर्क डिवीजन मतलब कि कार्य का वितरण हो जाता है, बंटवारा हो जाता है। और जब काम का बंटवारा हो जाएगा तो वो अपना अपना काम करेंगे और एक ही काम को बार बार करने से उसमें एफिशिएंसी आ जाती है, मतलब उसमें स्पीड आ जाती है। मेरी बात समझे? अगर आप टाइपिंग का ही काम करते चले जाएंगे तो शायद पहले दिन में आप पांच पेज ही टाइप कर पाएंगे, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि आप जो है आप 20 मिनट में पांच पेज, 10 मिनट में पांच पेज टाइप करके आप बैठ जाओगे, क्योंकि उसी काम को बार बार करते करते क्या आ जाएगी आपके अंदर एक एफिशिएंसी। तो वर्क डिवीजन से क्या होता है कि काम बढ़ जाता है और काम बढ़ने से बहुत सारा समय की बचत हो जाती है। अगर काम बढ़ जाए तो जो समय बर्बाद पहले हो रहा था एक अकेले की वजह से, अब वो समय बर्बाद नहीं होगा, वो समय काम में ही लग जाएगा, जिसकी वजह से प्रोडक्शन पहले से ज्यादा होगा। अब क्योंकि वो सेकंड आया इसलिए ऐसा पॉसिबल हो पाया, इसलिए सारा जो प्रोडक्शन में गेन होगा वो सेकंड के क्रेडिट हो जाएगा, सेकंड के चला जाएगा, इसलिए सेकंड वाला प्रोडक्शन पहले से ज्यादा करके देगा, पहले ज्यादा लैंड भी कवर कर पा रहा है ये प्रोडक्शन में। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो इसलिए सेकंड लेबर, अब भैया मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्शन तो होता है, जो लेबर आया उसने क्या करके दिया, सिक्स के जी। और टोटल फिजिकल प्रोडक्शन होता है कि भैया अब तक सभी लेबरों ने कितना प्रोडक्शन कर दिया, तो अभी तक सभी लेबरों ने कितना प्रोडक्शन कर दिया, अभी तक सभी लेबरों ने टेन के जी का प्रोडक्शन करा। इसी तरीके से एक और लेबर यहां पर आ जाए तो आपको पता है कि और वर्क डिवीजन होगा, होगा ही नहीं होगा, तो वो भी आपका अब आपका ये एट के जी प्रोड्यूस करके दे रहा है। क्योंकि इनिशियली अगर आप फिक्स फैक्टर के साथ में वेरिएबल फैक्टर को बढ़ाते हो तो वहां पर क्या होता है, वहां पर वर्क डिवीजन का बेनिफिट मिल जाता है, टाइम के जो वेस्टेज हो रहा होता है उसकी बचत हो जाती है। क्लियर है जी? तो अब आप यहां देखेंगे ये तो आपका फिक्स ही रहेगा, ठीक है जी, फिक्स फैक्टर तो फिक्स रहेगा। आप वेरिएबल फैक्टर एक और लगा रहे हैं, अब एक और लगाया आपने और यहां पर आप देखोगे कि अब आपका जो है नेक्स्ट लेबर जो आके प्रोडक्शन करेगा वो पहले से भी ज्यादा प्रोडक्शन करके देगा और आपका टोटल फिजिकल प्रोडक्शन क्या हो जाएगा, अठारह किलो हो जाएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो अब ये ज्यादा प्रोडक्शन करके दे पाया, अब ज्यादा एग्रीकल्चर का पार्ट जो है वो कवर हो पा रहा है। ठीक है जी, क्लियर है, मेरी बात समझे? अब मैं यहां पर बात करता हूं कि अगर मेरे पास में अब एक और लेबर मैं ले आता हूं, एक और वेरिएबल फैक्टर ले आता हूं मैं। अब तक तो आपने ये देखा कि हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज्यादा प्रोडक्शन करके दे रहा है, दे रहा है नहीं दे रहा है? क्यों दे रहा है, कारण बताओ। क्योंकि इनिशियल स्टेज कब से यहाँ के स्क्रीन गई हुई है, आज है ना लाइव क्लासेस में ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, कभी कुछ।
ए, होल्ड करो एक मिनट बस। हाँ जी, अब देखें तो स्टार्टिंग में क्या देखने को मिला आपको, हर नेक्स्ट लेबर, हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज्यादा आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है। उसके पीछे रीजन क्या है कि इनिशियल स्टेज पर हमारा फिक्स फैक्टर जो है अंडर यूटिलाइजेशन से फुली यूटिलाइजेशन की तरफ आगे बढ़ा। एक से दो लेबर होने से वर्क डिवीजन पॉसिबल हो पाया, जिसकी वजह से उनकी एफिशिएंसी इंप्रूव हुई और पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन करके उन्होंने दिया। क्लियर है जी? तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्टेज वन है जिसमें कि हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन करके दे रहा है। तो पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है ना, इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, इसी वजह से हम इस फर्स्ट स्टेज को जो है, ये स्टेज आप देख पा रहे हैं, ये स्टेज फर्स्ट स्टेज है और इस फर्स्ट स्टेज को हम बोलते हैं increasing return. Increasing return. Increasing return में क्या होता है कि हमारा जो है हर नेक्स्ट लेबर पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन करके देगा। मतलब जो हमारा रिटर्न आ रहा है, जो मेरे पास में चार के जी और रिटर्न ही तो है लेबर लगाने के बदले मिल रहा है, ये भी तो रिटर्न है, ये भी तो रिटर्न है, और ये रिटर्न कैसा है, इंक्रीजिंग नेचर का है। क्लियर है? तो स्टेज वन है, इनिशियली आपको इंक्रीजिंग रिटर्न मिलेगा। तो मतलब कि फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, आपका एमपीपी इंक्रीज होता है, ठीक है। टीपीपी तो आपका इंक्रीज हो ही रहा है, टीपीपी भी, बट टीपीपी के अंदर जो ग्रोथ रेट क्या है, छह, उसके बाद कितना हुआ आपका आठ। तो इसके अंदर टीपीपी भी आपका इंक्रीज हो रहा है, बट किस रेट से हो रहा है, ये इंक्रीजिंग रेट से हो रहा है, ठीक है। तो स्टेज वन में क्या होता है, MPP is increasing and TPP is increasing at increasing rate. ये बात समझ में आया आपको? क्लियर है? तो मैं लिख देता हूं भैया जो जो बता रहा हूं आपको। स्टेज फर्स्ट क्या है हमारा, MPP is increasing and TPP is Increasing at increasing rate. हाँ जी प्लीज। तो यहाँ पर क्या हमारे फर्स्ट स्टेज यही है जो अभी आपने पढ़ा है। अब आप यहाँ पर देखेंगे, इसका अगर मैं डायग्राम फर्स्ट स्टेज के डायग्राम की बात कर लेता हूँ, सेपरेट डायग्राम बनाते हैं पहले। Origin, Y axis, X axis, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास में, अ, जो है टीपीपी की बात या फिर आप एमपीपी की, टीपीपी की बात कर लेते हैं, चलिए ठीक है, टीपीपी। तो सबसे पहले आप एक और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ वेरिएबल फैक्टर लेबर की। तो आप देखिएगा अगर वेरिएबल फैक्टर और मैं यहाँ पर आउटपुट है ना हमारे पास में, ये क्या है, ये आउटपुट है। तो सबसे पहले बताइए वेरिएबल फैक्टर और आउटपुट में कैसा रिलेशन है। स्टार्टिंग में वेरिएबल फैक्टर बढ़ रहा है तो आउटपुट भी पॉजिटिव रिलेशन है ना। तो अगर पॉजिटिव रिलेशन है तो डायग्राम तो इसका लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनने वाला है, ये बात तो कंफर्म है, ठीक है। अब लेफ्ट टू राइट अपवर्ड में तो मैं बहुत तरीके के डायग्राम बना सकता हूँ। इसमें तो मैं लेफ्ट टू राइट अपवर्ड में डायग्राम में मैं ये डायग्राम भी बना सकता हूँ। क्या ये सही रहेगा? नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि आप देखिएगा वेरिएबल फैक्टर मैं बढ़ा रहा हूं तो मेरा टोटल प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है, वेरिएबल फैक्टर बढ़ा रहा हूं टोटल प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है, ये तो सही कह रहा है। लेकिन आप देखिएगा हर बार सेम ही रेट से बढ़ रहा है, हर बार सेम रेट से बढ़ रहा है, बट ऐसा है क्या? तो मेरा टीपीपी हर बार सेम रेट से बढ़ता है या फिर इंक्रीजिंग रेट से? तो इसलिए ये आपका इसका ये, ये नहीं होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो अब बात करते हैं हम किस चीज़ की, कि ये कुछ इस तरीके का, आप देखिए यहाँ पर वेरिएबल फैक्टर बढ़ेगा तो मेरा टीपीपी भी बढ़ा, ये बात तो सही है। आप देख रहे हैं क्या कि मेरा वेरिएबल फैक्टर बढ़ रहा है बट टीपीपी बढ़ रहा है, लेकिन किस रेट से? डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। तो ये भी डायग्राम गलत है, समझे या नहीं समझे? तो यहाँ पर आप जो है इसका जो सही डायग्राम है वो कुछ इस तरीके का होगा आपका, ऐसे। स्टेज वन का डायग्राम बता रहा हूं मैं आपको। क्यों? क्योंकि मेरा वेरिएबल फैक्टर बढ़ेगा तो टीपीपी बढ़ेगा, ये बात तो जानता हूँ। वेरिएबल फैक्टर बढ़ेगा तो टीपीपी बढ़ेगा, देख रहे हो, समझ रहे हो ना? तो पहले से ज़्यादा बढ़ रहा है, इसलिए इसका डायग्राम कैसा रहेगा, इस शेप का रहेगा। ये स्टेज वन का डायग्राम है आपका, स्टेज फर्स्ट का डायग्राम है आपका। क्लियर है जी? स्टेज वन समझ में आ गया क्या है? इसमें एमपीपी इंक्रीज होता है, टीपीपी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है। डायग्राम इसका ऐसा क्यों होता है, ये बात भी समझ में आपको आई। अब हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर वापस आते हैं, अब यहाँ पर हम बात करते हैं जी किस चीज़ की, आगे और कुछ लेबर लगाते हैं। एक और हमने पहले फिक्स फैक्टर तो सेम रहेगा, एक और मैंने वेरिएबल फैक्टर मतलब लेबर लगा दिया। अब मेरा प्रोडक्शन लेवल अब आठ, अब कितना हो जाएगा दस। अच्छा, मतलब ऐसे कि आपका बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। अगर आप दस सोच रहे हैं तो ऐसा तो भैया फिर इतने सारे ज़मीन में काम करने की जरूरत ही नहीं है ना। पचास गज जमीन लेके पूरे भारत से खेती करवा ली जाए, इसकी भी तो अपनी एक लिमिटेशन होती है ना, क्योंकि आपका आपका ये यहाँ पर हुआ क्या, अब आपका फिक्स फैक्टर एक तरीके से फुली यूटिलाइज हो चुका है। अब आने वाले लेबर के लिए काम करने की इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं है वहां पर, लैंड इतना बचा ही नहीं है वहां पर, क्लियर है, कम लैंड बचा हुआ है पहले कंपेरेटिवली, इसलिए इसका प्रोडक्शन लेवल सिर्फ सिक्स के जी ही हो पाएगा। समझे या नहीं समझे आप? तो अब मेरे पास में जो रिटर्न है वो अब कितना दे रहा है, ये सिक्स के जी दे रहा है, बट कुछ तो करके दिया ना, तो टोटल प्रोडक्शन तो मेरा बढ़ेगा ही ना। अठारह से चौबीस होगा या नहीं होगा? तो ये मेरा अठारह से क्या हो गया, ये चौबीस किलो हो गया। लेकिन मेरा जो रिटर्न है ना अब वो डिक्रीज हो रहा है। मैं रिटर्न तो बोल रहा हूँ, मुझे मिल तो रहा है, बट वो डिक्रीज हो रहा है। मेरी बात समझिएगा, जैसे कि आप टोटी चला चलाते हैं, बड़ी स्पीड से चलाइए तो पानी भर रहा होगा बाल्टी में, उसको अगर स्पीड को कम कर देंगे तब भी आपको रिटर्न मिल रहा है, तब भी पानी आपका भर रहा है, पर उसकी गति उसकी जो है वो तेज कम हुई है। तो इसको भी रिटर्न ही बोलेंगे, बट ये डिक्रीजिंग रिटर्न बोलेंगे, मतलब कि पहले से कम मिल रहा है बट मिल रहा है। ठीक है, क्लियर है। और उसके बाद एक और लेबर अगर आप लगा देते हो तो यहाँ पर आपके पास में एक और लेबर का क्या इंपैक्ट देखने को आपको मिलेगा, फिक्स फैक्टर उतना ही रहेगा, एक और लेबर लगा दोगे तो कितना प्रोडक्शन करेगा ये, ये फोर के जी। तो अब आपके पास में ये तो आपका बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर एक और लेबर लगा दोगे तो कितना करेगा, टू के जी। क्यों? क्योंकि इसके पास में जो है काम करने के लिए अब जमीन नहीं बची है, बस ये थोड़ा बहुत एक दूसरे का क्या करेंगे, बस हेल्प करेंगे एक दूसरे का, और उससे थोड़ा बहुत प्रोडक्शन जो बढ़ सकता है उसको बढ़ाएंगे, बट ये पहले से ज़्यादा काम करके नहीं दिखा सकता है। तो दो के जी कितना हो गया, तीस के जी। बट टीपीपी कुछ नहीं बिगड़ रहा, टीपीपी तो खुश है, मैं तो मैं तो बढ़ ही रहा हूँ। उसके बाद एक और चलिए मैं लेबर लगा देता हूँ फिक्स फैक्टर पे। अब ये कुछ प्रोड्यूस करके दे ही नहीं रहा है। अब बताइए ये क्यों प्रोड्यूस करके नहीं दे रहा है? हाँ, इसके पास में कुछ काम करने के लिए बेचारे पास में बचा ही नहीं, तो मेरा टोटल प्रोडक्शन में अब ग्रोथ होना बंद हो गया, अब टोटल प्रोडक्शन मेरा नहीं बढ़ेगा। तो मेरे पास में अब जो लेबर आया उसने जीरो प्रोड्यूस करा, इसका मतलब क्या है कि टीपीपी मुझे अब तक लग रहा था कि बढ़ा है, बढ़ा है, आगे और बढ़ेगा, आगे और बढ़ेगा, लेकिन जैसे ही एमपीपी जीरो हुआ तो एक बात समझ में आ गई, टीपीपी अब नहीं बढ़ेगा, जीरो नहीं होगा टीपीपी। एमपीपी जब जीरो होगा, जब आने वाला लेबर जीरो प्रोडक्शन करेगा तो मतलब टीपीपी के अंदर ग्रोथ अब बंद हो गई है। अब टीपीपी ग्रोथ बंद होगी तो टीपीपी जितनी है वो क्या है, वो मैक्सिमम है। तो जब एमपीपी जीरो होता है तो टीपीपी क्या होता है, मैक्सिमम होता है, उसमें और बढ़ोतरी बढ़ोतरी नहीं हो सकती है। इसके बाद भी अगर आपने इसके बाद भी अगर आपने एक और लेबर लगा दिया तो काम करने की जगह काम बिगाड़ेगा, 28 केजी का प्रोडक्शन होगा। क्यों? क्योंकि जरूरत से ज़्यादा लेबर कम स्पेस पर रख देने से लेबर मैनेजमेंट इश्यूज क्रिएट हो जाएंगे, काम की रिपीटेशन होंगी, काम खराब होने लग जाएंगे, आपस में मैनेजमेंट इशू का मतलब लड़ाई झगड़े में लग जाएंगे, एक दूसरे को डाइवर्ट करने में लग जाएंगे। एक कंप्यूटर पर तीन स्टूडेंट को बिठा करके जब बोलते हैं स्कूल में कि लैब में पढ़ो, इस पर कुछ करो, तो कुछ नहीं होता है फाइनली एक पीरियड में, वो आपस में एक दूसरे को परेशान करने लग जाते हैं। वहाँ पर लेबर मैनेजमेंट इशू आ गया। तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले आप समझिएगा कि जो ये इससे पहले पिंक से पहले वाला जो आप स्टेज देखोगे ना, ये जो स्टेज आप देख रहे हैं, ये स्टेज जो आप देख रहे हैं, ठीक है, इस स्टेज को ना मैं सेकंड स्टेज कहूंगा। सेकंड स्टेज में क्या देखने को मिला, अगर मैं वेरिएबल फैक्टर को कंटिन्यूसली बढ़ाता चला गया तो अब वेरिएबल फैक्टर के पास में फिक्स फैक्टर की एबिलिटी कम हो गई, जिसकी वजह से मेरा प्रोडक्शन जो वेरिएबल फैक्टर करके दे तो रहा था बट पहले से कम करके दे रहा था। तो एक पहले से कम करके प्रोडक्शन दे रहा था, इसको मैं क्या बोलूंगा, डिक्रीजिंग रिटर्न बोलूंगा। क्या बोलूंगा जी, इसको मैं डिक्रीजिंग रिटर्न बोलूंगा, बट रिटर्न तो है, ये मिल तो रहा है, डिक्रीजिंग रिटर्न बोलूंगा। तो यहां पर सेकंड स्टेज में क्या होता है कि एमपीपी आपका डिक्रीज होता है और टीपीपी इंक्रीज होता है, बट डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है। बढ़ तो रहा है ना आपका टीपीपी, लेकिन पहले से कम बढ़ा, पहले तो ग्रोथ कम हो गई है। तो सेकंड स्टेज क्या है आपकी, सेकंड स्टेज टू, स्टेज टू की हम बात करते हैं आपका, तो यहां पर क्या होता है, स्टेज टू हमारा, स्टेज टू हमारे पास में MPP is, MPP is decreasing and TPP is increase at the decreasing rate. ठीक है, अगर बात करते हैं इसके डायग्राम की, ओरिजिन वाई एक्स एक्सिस, ठीक है जी, और यहां पर मेरे पास में टीपीपी है, मतलब आउटपुट है, ठीक है, और यहां पर मेरे पास में, आ, वेरिएबल फैक्टर है मीन्स लेबर है। तो आप बताइए सबसे पहले लेबर बढ़ेगा सेकंड स्टेज में तो आपका टीपीपी बढ़ रहा था नहीं बढ़ रहा था? पॉजिटिव रिलेशन तो था आपका। तो पॉजिटिव रिलेशन का डायग्राम यहाँ पर भी लेफ्ट टू राइट आपका अपवर्ड बनेगा। तो तीन तरीके से हो सकते हैं लेफ्ट टू राइट अपवर्ड, एक ये हो सकता है, एक ये हो सकता है और एक ये हो सकता है। तीसरे वाला, तीसरे वाले के पीछे का लॉजिक है। तीसरे वाले सेकंड स्टेज में डायग्राम बना रहा हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे कि वेरिएबल फैक्टर आपका बढ़ेगा तो टीपीपी बढ़ेगा, ये बिल्कुल एग्री करता हूं मैं। वेरिएबल फैक्टर बढ़ेगा तो टीपी बढ़ेगा, लेकिन टीपीपी पहले से क्या हो गया? और सेकंड स्टेज में यही देखने को मिलता है कि वेरिएबल फैक्टर बढ़ता है तो टीपीपी में, में भी ग्रोथ होता है, बट वो ग्रोथ पहले से कम देखने को मिलता है डिक्रीजिंग रेट से, इसलिए सेकंड स्टेज का डायग्राम ये हो गया। समझे या नहीं समझे? और बात करते हैं स्टेज थर्ड की। तो ये जो आप देख रहे हैं पिंक लाइन जो है, ये क्या है बेसिकली, ये स्टेज थर्ड है। क्लियर है जी? जिसमें कि आपका नेगेटिव रिटर्न हो जाता है आपका, ठीक है ना, जिसमें क्या हो गया आपका रिटर्न, नेगेटिव रिटर्न हो गया। मेरी बात समझे? तो थर्ड स्टेज का मैं डायग्राम अगर बनाता हूं, स्टेज थर्ड का अगर मैं डायग्राम यहाँ पे बना रहा हूं तो यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, दो चीजें वैसे ही लेंगे। एक तो हम यहाँ पर टीपीपी आउटपुट लेवल और एक बहुत बहुत शोर बहुत बोलते हो यार, बिल्कुल मैनर्स नहीं है आप लोगों में, बिल्कुल नहीं है कि टीचर एक घंटे से लगातार बोले जा रहा है बोले जा रहा है। थक तो मैं भी सकता हूँ, बैठ तो मैं भी सकता हूँ, हो सकता है मैं कुर्सी पर बैठ करके टीच कर सकता हूँ आपको, आपको शायद कोई ऑब्जेक्शन नहीं भी रहे क्योंकि आपको तो पढ़ाई लिखाई से कोई लेना देना है नहीं, तो आप क्यों ऑब्जेक्शन करोगे? मेरे लिए तो कन्वीनियंट हो सकता है, लेकिन आप कंटिन्यूसली बोलते चले जाते हो। एक बार चलो बच्चे ने कुछ अर्जेंट कुछ होगा तो उसने बोल दिया, कुछ किताब से रिलेटेड कुछ भी, मैं उसको अवॉइड कर देता हूँ कि उसको भरे बैच में इंसल्ट नहीं करूँ, टारगेट नहीं करूँ, लेकिन कंटिन्यूसली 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 आप बोलते चले जाते हो। ये, ये कौन सा तरीका हुआ भाई, हैं? देखिए ये क्या हो गया, टीपीपी हो गया और ये हमारा पास में वेरिएबल फैक्टर हो गया। थर्ड स्टेज में क्या देखने को मिल रहा है आपको कि वेरिएबल फैक्टर, और मैं यहां पर बात कर रहा हूं किस चीज की, टीपीपी की। तो थर्ड स्टेज में देखा वेरिएबल फैक्टर तो आपने बढ़ाया, बट टीपीपी आपका क्या हो गया, घट गया। तो यहां पर नेगेटिव रिलेशन है तो ये डाउनवर्ड बनेगा, left to right downward diagram negative relation में। तो थर्ड स्टेज में ऐसा डायग्राम बन गया आपका। आप देखेंगे कि जैसे ही वेरिएबल फैक्टर आपका बढ़ेगा तो आपका आउटपुट लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मेरी बात समझे ही समझे? तो सौ की एक बात अगर तीनों स्टेज का डायग्राम एक साथ बनाना चाहूं मैं, देख लीजिएगा जल्दी से बस। हाँ यहाँ पर टीपीपी का कंप्लीट डायग्राम बना रहा हूँ और वेरिएबल फैक्टर है मेरे पास में एज अ लेबर, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेज वन बनेगा, कुछ स्टेज वन ऐसे बनेगा, ठीक है जी, स्टेज वन इस तरीके से बनेगा कुछ, और उसके बाद आपका जो है स्टेज टू कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, और उसके बाद आपका स्टेज थ्री ऐसा आ जाएगा। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? और उन मूर्खों का जवाब क्या है जो ऐसे बना देता है? समझे नहीं समझे? उसको तो पेपर में घुस के पीटना चाहिए टीचरों को। समझे नहीं समझे आप? तो यहाँ पर ये डायग्राम कुछ इस तरीके से बनता है, पहले इस तरीके से जाएगा, उसके बाद फिर उसका आपका डाउन जाएगा। क्लियर है ना? तो ये टीपीपी का आपका प्रॉपर क्या हो गया, डायग्राम हो गया। तो बेसिकली टीपीपी में कितने स्टेज पढ़े आपने? तीन। फर्स्ट स्टेज में एमपीपी इंक्रीज होता है और फर्स्ट स्टेज में टीपीपी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है। स्टेज नंबर टू में एमपीपी डिक्रीज होता है बट पॉजिटिव रहता है, और उसमें आपका टीपीपी स्टिल इंक्रीज होता है बट डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है। थर्ड स्टेज में एमपीपी आपका नेगेटिव हो जाता है और टीपीपी आपका डिक्रीज हो जाता है। बेस्ट स्टेज सेकंड स्टेज है क्योंकि यहाँ पर आपको मैक्सिमम आपको अपना आउटपुट मिल जाता है, ठीक है ना। सेकंड स्टेज आपका बेस्ट स्टेज कौन सा होगा तीनों स्टेज में? सेकंड स्टेज आपका बेस्ट स्टेज होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you ji, thank you so much. अब ऑनलाइन वाले से बात करेंगे और ऑफलाइन वाले अपने घर तो नहीं जाएंगे क्योंकि उनकी अगली क्लास है।